Hello friends, this is Bhavna here, welcome to Let's Crack. तो कैसे हैं आप सब? I hope आप सब अच्छे होंगे, तैयारी अच्छे से कर रहे होंगे। जिनका आगे एग्जाम है, सर्दी बहुत ज़्यादा है, है ना। तो अगर आप चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब कर लें। डेली एनालिसिस मैं कराती हूँ, बहुत ही छोटे से टाइम में, थोड़े से टाइम में कराती हूँ, ज़्यादा टाइम नहीं लेती हूँ आपका, क्योंकि ये टाइम आपका काफ़ी इंपॉर्टेंट है। आपको बस क्या करना है, एनालिसिस का मतलब होता है कि पता चल जाए कि इस टॉपिक में से क्वेश्चन पूछा जा रहा है, तो उस टॉपिक पे ही आप ध्यान दीजिए, ठीक है। ये नहीं है कि एनालिसिस दो दो घंटे का आप देख रहे हैं या चार चार घंटे का देख रहे हैं, देखिए लेकिन थोड़े टाइम का देखिए या फिर स्पीड बढ़ा के देखिए, ठीक है। तो छोटी सी वीडियो रखते हैं, हम स्टार्ट करते हैं। अगर आप चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब कर लें let's crack को। यहाँ पे ctet की क्लासेस तो चल ही रही हैं, यूपी टेट की क्लासेस भी आगे चलेंगी, ठीक है। और अगर आप बीएड कर रहे हैं, बीटीसी कर रहे हैं, तो आप सब्सक्राइब कर लें कॉलेज विद भावना को। अब यहाँ भी क्लासेस रेगुलर होंगी, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं आज का एनालिसिस जो है। आज के जो टॉपिक्स पूछे गए हैं, पेपर थोड़ा सा इजी बता रहे हैं, इजी टू मॉडरेट बता रहे हैं। कल ईवीएस बहुत टफ I थी, लेकिन आज का जो है ईवीएस थोड़ा सा ठीक आया है, दो तीन ही क्वेश्चन बाहर से पूछे गए हैं। अब की बार क्या कर रहा है एग्जामिनर कि सिक्स सेवन तक की एनसीईआरटी से भी क्वेश्चन उठा रहा है। तो अगर आपके पास टाइम है तो आप एक बार गो थ्रू कर सकते हैं या फिर एससीईआरटी की बुक्स भी देख सकते हैं। और अगर टाइम नहीं है तो जितना पढ़ा है उसी को ही रिवाइज करिए। भाई ऐसा तो है नहीं सारे क्वेश्चन बदल देगा, कितने क्वेश्चन बदल देगा एग्जामिनर, तीन से चार बदल देगा, ज़्यादा से ज़्यादा पाँच बदल देगा। तो जो पच्चीस नंबर है वो अपने पक्के कर लीजिए, ठीक है। सीडीपी में आज फिर कोहलबर्ग से क्वेश्चन पूछा गया है, कल भी पूछा गया था, डेली पूछा जा रहा है। पियाजे के स्टेजेस से पूछा गया है, कॉन्क्रीट से कल पूछा गया था, आज भी पूछा गया है। पियाजे की बच्चा जिज्ञासु होता है, कुछ इस तरह से क्वेश्चन करके पूछा गया है, ठीक है। और एनसीएफ से क्वेश्चन पूछा गया है, एनसीएफ 2005 से जो क्वेश्चन पूछा गया है नोट करके पूछा गया है कि कौन सी इसकी विशेषता नहीं है, ठीक है। बाकी जो क्वेश्चन आ रहे हैं वो कंसेप्चुअल बेस्ड आ रहे हैं। कैसे आ रहे हैं? कंसेप्चुअल बेस्ड, आपकी समझ पे आधारित कंसेप्चुअल बेस्ड ज़्यादा पूछे जा रहे हैं। और देखो एसर्शन रीजन के क्वेश्चन काफ़ी आ रहे हैं, एसर्शन रीजन के एक क्लास हम इसी की रखेंगे, मे बी आज या फिर कल। आज आपको इंग्लिश की भी मिल सकती है फिफ्टी क्वेश्चंस वाली क्लास शाम में सेवन थर्टी, ठीक है। एडीएचडी पे पूछा गया है, attention deficit hyper activity disorder. कल हमने जो क्लास की थी मेमोरी बेस्ड क्वेश्चन की, तो हमने तीन से चार क्वेश्चन एडीएचडी पे ही किए थे, ठीक है। ऑटिज्म से क्वेश्चन पूछा गया है, ऑटिज्म से पूछा गया है। एनईपी ट्वेंटी ट्वेंटी से क्वेश्चन पूछा गया है, एनईपी ट्वेंटी ट्वेंटी से, ठीक है। इसके उद्देश्य पूछा गया है कि इसका मेन उद्देश्य क्या है, ठीक है।
बाकी ईवीएस की बात कर लेते हैं, आगे चलते हैं, ईवीएस की बात कर लेते हैं। ईवीएस से क्या क्या पूछा गया है, देखो नया जो पूछा गया है वो तो किसी को याद नहीं रहा, लेकिन केरला से कुछ करके पूछा गया है कि केरला का फेमस चीज़ें कुछ पूछी गई हैं। बाकी मैप से एक क्वेश्चन आया है, मैप से तो डेली आ रहा है, मैप तो आप तब भी देख के जाना, पूछ लेता है कि इससे मिले जुले जो एरिया है वो कौन सा है, क्षेत्र कौन सा है, तो चीज़ें पूछी जाती हैं मैप से हर बार, ठीक है। बाकी एनीमिया से क्वेश्चन आया है आज, एनीमिया की आयरन के स्रोत कौन कौन से हैं, आयरन के सोर्सेज पूछे गई हैं, ठीक है। तो आप ये देख लेना, सारी विटामिन्स वगैरह सारे ये पढ़ के जाना। एलिफेंट से क्वेश्चन डेली पूछ रहा है। एलिफेंट से जो क्वेश्चन पूछा गया है कि एलिफेंट का जो बच्चा होता है उसका वजन कितना होता है, 200 किलोग्राम, और वो कितने पत्ती और टहनियाँ खा सकता है, तो 100 किलोग्राम तक पत्तियाँ और टहनियाँ क्या है एलिफेंट खा सकता है। और क्या है, मलेरिया से क्वेश्चन पूछा गया है, मलेरिया से क्वेश्चन पूछा गया है आज, ठीक है। तोरंग करके रिलेटेड पूछा गया है, तोरंग से रिलेटेड, ठीक है। बाकी ओजोन लेयर से पूछा गया है, देखो ओजोन लेयर से ना 27 तारीख में क्वेश्चन पूछा गया था और आज फिर पूछा गया है ओजोन लेयर से, ठीक है। और चित्रकला पूछी गई है, पेंटिंग पूछी गई है, क्या है, पेंटिंग से भी क्वेश्चन आया है, तो सारी पेंटिंग रिवाइज करके जाना, ठीक है। आगे चलते हैं, फिर है डिसलेक्सिया से क्वेश्चन पूछा गया है, रीडिंग डिसऑर्डर से, अब ये पता नहीं इंग्लिश में पूछा है या फिर सीडीपी में पूछा है, ठीक है। निपुण से पूछा गया है, निपुण से डेली आ रहा है क्वेश्चन, तो निपुण की फुल फॉर्म आप याद कर लेना बिल्कुल अच्छी तरह। हिंदी में क्या है, बूंदों के ऊपर पैराग्राफ है, पानी के ऊपर कि पानी की बूंदें गिरती हैं, इसके ऊपर पैराग्राफ पूछा गया है। और हिंदी में क्या है ना, प्रत्यय जरूर पढ़ के जाना, प्रत्यय से क्वेश्चन पूछा ही जा रहा है, ठीक है। तो प्रत्यय अच्छे से पढ़ के जाना, संधि विच्छेद वगैरह। वाइगोत्स्की से हिंदी में भी क्वेश्चन पूछा है, तो देखो दो क्वेश्चन वाइगोत्स्की से हो गए हैं। एनईपी से पूछा गया है, नेशनल एजुकेशन पॉलिसी, और स्केफोल्डिंग वाइगोत्स्की से, ठीक है भाई। और एनसीएफ 2005 से पूछा है हिंदी में, ठीक है, कि बच्चों को पढ़ाते समय किस पर जोर नहीं दिया जाना चाहिए, तो रटने पे जोर नहीं दिया जाना चाहिए, रोट मेमोराइजेशन नहीं करानी है हमें, तो इससे क्वेश्चन पूछा है, ठीक है। बाकी बहुभाषिकता से क्वेश्चन पूछा गया है, हमारे पेन को क्या हो गया, बहुभाषिकता से क्वेश्चन पूछा है, ठीक है। तो ये थी हिंदी की बात। इंग्लिश में क्या है, पैराग्राफ पूछा गया है लॉस ऑफ स्लीप का। इंग्लिश का कुछ ज़्यादा पता नहीं चल पाया, अगर आप पेपर देने गए हैं और आपको क्वेश्चन कुछ याद है तो कमेंट सेक्शन में बता दीजिए, या फिर आप मुझे इंस्टाग्राम पे मैसेज कर सकते हैं जो कि मेरा पर्सनल इंस्टाग्राम है, या फिर आप फेसबुक पे भी मुझे बता सकते हैं, ठीक है।
लॉस ऑफ स्लीप करके पैराग्राफ पूछा गया है। तो ये था कुछ एनालिसिस। नया टॉपिक जो है, नए जो क्वेश्चन है एक दो ईवीएस में पूछे गए हैं। आज की सीडीपी इजी थी, इजी बता रहे हैं, बाकी हिंदी भी इजी आ रही है, थोड़ी सी हार्ड जो आ रही है वो संस्कृत आ रही है, और संस्कृत तो मुझे बिल्कुल भी नहीं आती है, ठीक है। तो आज का ये एनालिसिस इतना ही रखते हैं, शाम में मिलते हैं, सेवन थर्टी हमारी क्लास होती है। तो अगर आप चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब कर लें let's crack को, और अगर बीएड कर रहे हैं तो कॉलेज विद भावना को सब्सक्राइब कर लें, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगा, ठीक है। तो बाय बाय, टेक केयर, पढ़ते रहिए, मुस्कुराते रहिए और हंसते रहिए, और ऐसे ही प्रैक्टिस करते रहिए, ठीक है।